सोलो बच्चों, कैसे हो तुम लोग? हम बात कर रहे हैं trigonometric ratio of some specific angle. तो अब तक हमने बात कर लिया है थीटा इक्वल टू 45 डिग्री। तो 45 डिग्री के लिए हमने सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू को फाइंड कर लिया है। अब हम बात करेंगे when theta equal to when theta equal to 30 degree हो या 60 डिग्री, इसी की बात हमको करनी है, राइट। तो सबसे पहले आप क्या करो, एक हम एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ड्रा करते हैं। Suppose this is equilateral triangle, right. Equilateral triangle क्या होता है, जिनके सारे साइड क्या हो, सेम हो। ये साइड क्या है इनके सेम है। अब आप एक काम करो, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रा करो। ये देखो एंगल कितने हैं, 90 डिग्री, और इक्विलेटरल ट्रायंगल के एंगल होते हैं 60 डिग्री। ये भी है कितना, 60, राइट। ये भी 90 डिग्री है। अब देखो 60 90, तो ये एंगल हो जाएगा 30 डिग्री। ये एंगल हो गया तुम्हारा 30 डिग्री और ये भी हो जाएगा 30 degree. Suppose this is A B C D, ठीक है। और देखो ये अगर आप इसको देखो, अगर इसको कॉन्ग्रुएंसी लगाओगे तो ए ट्रायंगल और ए ट्रायंगल दोनों क्या होंगे, सेम होंगे, राइट। तो दोनों सेम होंगे तो इट मीन्स जो बी डी होगा इक्वल टू होगा डी सी के, ठीक है। अच्छा देखो हम कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए इसको टू ए ले लो, ए भी टू ए हो गया। अब देखो ए भी टू ए होगा तो ए ए हो जाएगा और ए भी क्या हो जाएगा, ए। इट मीन्स ए जो हो जाएंगे ए। अब देखो हमको एक ट्रायंगल मिल गया, in triangle A B D, A B D. अब ए बी डी में तुम्हारा ए बी जो है, ए बी, ए बी तो टू ए है, बी डी कितना है भाई, ए है। ए डी की वैल्यू फाइंड कर लो। ए डी, ए डी क्या होगा, रूट ओवर पाइथागोरस निकल लगा रहे हैं। चलो देखो पाइथागोरस लगाओ, देखो A B square, A B क्या हाइपोटेनस का square equal to A D का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। ए बी कितना है, टू ए, तो टू ए का स्क्वायर, ए डी तुमको फाइंड करना है, बी डी है ए, ए का स्क्वायर। तो देखो हो जाएगा ए डी का स्क्वायर फोर ए स्क्वायर, और इसको इधर ला लो ए स्क्वायर, तो हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर। तो इट मीन्स ए डी होगा ए रूट थ्री, ए डी की वैल्यू ए रूट थ्री हो गई। तो ये जो तुम्हारा हाइट निकल के आया है इसकी वैल्यू हो गई ए रूट थ्री।
राइट। अब क्या करो, अब हमको फाइंड करना है इसके ट्रिग्नोमेट्री रेशियो। तो सबसे पहले आप साइन सिक्सटी की बात कर लो। देखो साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी क्या होगा, परपेंडिकुलर। देखो ये तो परपेंडिकुलर होगा, परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर देखो ए परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस, तो परपेंडिकुलर है ए रूट थ्री, हाइपोटेनस कितना है भाई टू ए, तो ए से कैंसिल हो जाएगा, तो साइन सिक्सटी की वैल्यू आ गई root three by two, clear. अब हम बात करेंगे कॉट सिक्सटी। अब कॉट सिक्सटी आपको मालूम है, कॉट थीटा होता है बेस बाई हाइपोटेनस। बेस देखो कितना है, ए है, तो बेस को ए लिखो, हाइपोटेनस है टू ए, तो ए से ए कट जाएगा, वैल्यू आएगी वन बाई टू, क्लियर। अब गाइज हम बात करेंगे टेन की। अब देखो टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी आपको मालूम है परपेंडिकुलर अपान बेस, तो इसके लिए तो परपेंडिकुलर हो गया और this side will be base, तो परपेंडिकुलर हो है तुम्हारा ए रूट थ्री, बेस है ए, तो आया टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री। अब देखो सॉरी एक कास है, कॉस, ठीक है। अब साइन कॉस टेन निकल गया। अब आपको मालूम है जो साइन सिक्सटी होगा इसका रेसिप्रोकल होता है कोसेक सिक्सटी, इट मीन्स इसकी वैल्यू आई है रूट थ्री बाई टू, तो कोसेक सिक्सटी हो जाएगा टू बाई रूट थ्री, ये हो गया। अब देखिए कॉस सिक्सटी जो है, कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू है वन बाई टू और इसका रेसिप्रोकल होगा one by sec sixty. This imply sec sixty equal to होगा टू, तो सेक सिक्सटी की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई। अब देखो टेन सिक्सटी है, टेन सिक्सटी ये इसका रेसिप्रोकल होता है कॉट सिक्सटी, टेन सिक्सटी की वैल्यू है भाई आपका रूट थ्री, तो this imply cot sixty equal to हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, ये कॉट सिक्सटी की वैल्यू आ गई। अब गाइज इसको नोट करो, अब हम बात करेंगे दिस एंगल थीटा की, इसको नोट कीजिए। तो इसको मिटाते हैं।
अभी हमने सिक्सटी की बात कर ली, अब हम बात करेंगे दिस एंगल थर्टी की। तो देखो साइन थर्टी, आप लिखो साइन थर्टी, साइन थर्टी होगा परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस। अब इस वाले एंगल के लिए हो गया परपेंडिकुलर, क्यों? क्योंकि एंगल के सामने वाली साइड को बोलते हो परपेंडिकुलर, राइट। तो परपेंडिकुलर आपका हो गया ए, हाइपोटेनस है टू ए, ए से कैंसल आ गया वन बाई टू, तो साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू आ गई, क्लियर। अब बात हम करेंगे कॉस थर्टी। अब देखो कॉस थर्टी क्या होगा, बेस बाई हाइपोटेनस। अब देखो ए तो थर्टी के लिए परपेंडिकुलर है तो बेस होगा ए रूट थ्री और दिस इज हाइपोटेनस, तो बेस हो गया ए रूट थ्री और हाइपोटेनस हो गया टू ए, ए से कैंसल, वैल्यू निकल के आती है रूट थ्री बाई टू। अब हम बात करेंगे टेन थर्टी। टेन थर्टी है तुम्हारा परपेंडिकुलर बाई बेस, टेन होगा tan theta perpendicular base, A perpendicular है और ए बेस है, तो हो जाएगा A upon A root three, A से कैंसल तो ये वैल्यू निकल के आती है वन बाई रूट थ्री। अब देखो साइन थर्टी निकल गई तो कोसेक थर्टी क्या होगा, इसका जस्ट अपोजिट, तो हो जाएगा कोसेक थर्टी टू। कॉस थर्टी होगा सेक का अपोजिट, तो सेक थर्टी हो जाएगा two by root three. Tan होगा कॉट का अपोजिट, तो कॉट थर्टी हो जाएगा रूट थ्री। तो गाइज ये तो था हमारा theta equal to thirty and theta equal to sixty के लिए ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के वैल्यूज। तो गाइज आज के क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम जीरो डिग्री और नाइन्टी डिग्री की बात करेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care.